जय माता दी। आप सभी का आपके अपने चैनल Astrofriend Anshu में स्वागत है। मैं डॉक्टर अंशु गुप्ता आज के इस वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ अंगूठे पर चंद्रमा का निशान या अंगूठे के नाखून पर अर्ध चंद्रमा का निशान है तो वो देता है कुछ संकेत। क्या संकेत देता है जानने के लिए वीडियो का अंत तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो आपके लिए बहुत ही लाभकारी साबित होगा और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके ऑल पे क्लिक करें। हमारे हाथ के अंगूठे पे बना अर्धचंद्र देता है कुछ संकेत। ये अर्धचंद्र या तो बड़ा होता है या फिर नाखून पर होता ही नहीं है या फिर बहुत ही हल्का दिखाई देता है। अगर आपके अंगूठे पे भी ये अर्धचंद्र बन रहा है तो इसका क्या संकेत है, क्या प्रभाव पड़ता है इसके बनने से और क्या फल मिलता है? आइए शुरू करते हैं, जानते हैं अंगूठे पे अर्ध चंद्रमा का बनना हमारे जीवन में क्या लेकर आता है और कैसे होते हैं ये लोग। जिन लोगों के हाथ में अर्ध चंद्रमा होता है अधिकतर वह लोग देवगण पाए जाते हैं, ज़्यादातर वो लोग देवगण होते हैं। इन लोगों को दैवीय शक्ति प्रभाव होती है, इनको देवताओं का आशीर्वाद प्राप्त होता है। ऐसे लोगों की सिक्स सेंस बहुत ही स्ट्रांग होती है। जो भी होने वाला होता है ज़्यादातर इनको उस चीज़ का एहसास हो जाता है। ऐसे लोग ज्ञानी होते हैं और सोच समझकर ही बोलते हैं, ऐसे नहीं कि किसी को कुछ भी बोल दिया, बहुत ही सोच समझकर बात करते हैं। ये लोग बुद्धिमान होते हैं, सम्मानित कार्य करते हैं, समाज में इनकी मान प्रतिष्ठा बहुत होती है, इनको अपने जीवन में नेम फेम बहुत मिलता है, हमेशा ऊंचे सपने देखने का शौक रखते हैं, जॉब भी करते हैं तो उनका स्टेटस बहुत अच्छा होता है। ऐसे लोग पारिवारिक होते हैं, हमेशा अपने परिवार को साथ लेकर चलते हैं। ऐसे व्यक्ति सिद्धांतवादी होते हैं, बहुत ही मेहनती होते हैं। जिनके हाथ में ये अर्धचंद्र बनता है ऐसे लोग बहुत छोटी आयु में ही परिवार की जिम्मेदारी संभाल लेते हैं। हमेशा इनको बड़ा बनने का शौक होता है। एक से व्यक्तियों को पार्टनर भी बहुत समझदार मिलता है, जैसे ये खुद होते हैं वैसा ही इनका पार्टनर भी होता है।
उनको भी देवीय आशीर्वाद प्राप्त होता है, पूरे सपोर्टिंग होते हैं इनके पार्टनर। यदि ये लव रिलेशनशिप में होते हैं तो बहुत ही लॉयल होते हैं और लॉयल्टी के साथ अपनी रिलेशनशिप को निभाते हैं। जिनके साथ रिलेशनशिप में रहते हैं उन्हीं के साथ ही अपना पूरा जीवन व्यतीत करते हैं। ऐसे व्यक्ति अपने परिवार के साथ समय बिता बिताना बहुत ही अच्छा मानते हैं। उनको दूसरों की आवश्यकता नहीं है, खुशियाँ वो अपने ही घर में ढूंढते हैं। ऐसे व्यक्ति मान सम्मान इनके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है। मान सम्मान के पीछे कोई भी बड़े से बड़ा नुकसान हो जाए पर इनके मान सम्मान को ठेस नहीं लगनी चाहिए। ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में बहुत ही उन्नति करते हैं। जिन व्यक्तियों के हाथ में बहुत बड़ा अर्धचंद्र बनता है, यानी कि आधे अंगूठे को कवर कर लेता है या बहुत ही हल्का दिखाई देता है, आपको फील तो होता है कि अर्धचंद्र बन रहा है पर प्रॉपर तरीके से नहीं दिखाई दे रहा है, तो ऐसे व्यक्तियों में ज़्यादातर देखा गया है कि उनको हार्ट प्रॉब्लम होती है, हार्ट से संबंधित परेशानियां रहती हैं। तो जिनके हाथ में आधे अंगूठे से बड़ा अर्धचंद्र बन रहा है या बिल्कुल ही छोटा बन रहा है कि फील तो हो रहा है पर दिखाई नहीं दे रहा है, ऐसे लोगों को अपने हार्ट का बहुत ध्यान रखना चाहिए, खान पान का विशेष तौर पर ध्यान रख के चलना चाहिए। ऐसे में आपको क्या उपाय करने चाहिए? ऐसे में आपको हर सोमवार सफ़ेद चीज़ों का दान करना चाहिए, जैसे दूध, दही, चावल, चीनी, इन चीज़ों का आपको मंदिर में ब्राह्मण को दान देना चाहिए। इसको करने से आप बड़ी से बड़ी समस्याओं से बच सकते हैं। तो मित्रों, ये थी जानकारी कि यदि आपके हाथ पे बन रहा है अर्धचंद्र तो वो क्या संकेत देता है, कैसा होता है आपका जीवन, क्या मिलता है आपको जीवन में और किस प्रकार की समस्याएं आती हैं। उम्मीद करती हूँ ये जानकारी आपके लिए लाभकारी साबित होगी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर करें। वीडियो से संबंधित यदि आपका कोई प्रश्न है तो वीडियो के ही कमेंट बॉक्स में लिखकर आप पूछ सकते हैं। जय माता दी, आपका दिन शुभ हो।